समाजवादी पार्टी के राश्ट्री ये सचे बनाए जाने के बाद इटावा पहुचे नवीन कुमार जोड़दार स्वागत उनका किया गया बतादें कि विधान सभाद चुनाव से पहले समाजवादी पार्टी की तैयारी तेज हो गई है इस तयारी के बीच पार्टी अध्यक्ष अखिलेश यादव ने नवीन कुमार ने अखिलेश यादव के प्रति आभार जताते हुए कहा कि इस बार प्रदेश में समाजवादी ही सरकार बनाएंगे उन्होंने कहा कि पहले अखिलेश यादव जब मुख्यमंत्री थे तब उनके कारिकाल में राज्य के विकास के कई काम हुए योजनाओ का लाब लोगों को मिला लिकिन आज इस्तिती बदल गई है उतर प्रदेश में किसान बेरोजगार नौजवान सब परेशान है प्रदेश में कानून व्यवस्था वी चौपट हो चुकी है कि वहां चौपट झाला अजिए जिए गवानी अखली स्यादर्शी ने मुझे बज़कर विस्वाद किया और और उसे जताया तो मैं उनका सोटबूर्ट आवारी हूँ ने थेने बाट है परवर्तन जनता चाह रही है अब परवर्तन मतलव स्रफ अखलेश यादव अखलेश अब की बार अखलेश सरकार नहाई लगाओ बाटपा हटाओ और कानून बिवस्ता चौपत विक्यापनों में बाटपा अगर बोलवाला ये सारी बिवस्ताओ चलेगे